Welcome back. एक बार आप सभी का मैं स्वागत करता हूँ। आज हम बात करेंगे आईपी एड्रेस का पार्ट है वन शुरू करेंगे। कल हमने डिस्कस किया था, जैसा कि आपने बताया कि we are discuss about telephone number. Telephone number का जो डिस्ट्रीब्यूशन था उसके ऊपर हम लोगों ने बात किया था। और जैसा कि मैं पहले बता चुका हूँ, फिर से रिपीट कर रहा हूँ कि टेलीफोन नंबर का ही जो है बाइनरी स्वरूप हमारा आईपी एड्रेस कहलाता है। तो जो टेलीफोन नंबर का डिस्कशन था, ये मेरा ही अपना खुद का नंबर है, इस पे मैंने डिस्कस किया था। और आज हम लोग इसी के ऊपर आगे की तरफ बात करेंगे एक आईपी एड्रेस के रूप में, ठीक है ना। तो ये मेरा नंबर है जिसमें हम लोगों ने डिस्कस किया कि कोई भी टेलीफोन नंबर बाय डिफ़ॉल्ट जो उसकी बेसिक कॉन्सेप्ट होती है वो दो पार्ट में डिवाइड होता है। क्योंकि ये डेसिमल नंबर जो टेलीफोन नंबर था ये डेसिमल नंबर होता है और हम लोग डायरेक्टली अपने मशीन के ऊपर डायल करते हैं। तो सीधी सी बात है, तो इसमें हर चीज़ इजीली डिफाइंड रहती है कि जैसे कि ये नाइन वन कंट्री कोड हो गया, one two zero area code हो गया, two seven sub area code, double five particular telephone exchange का कोड। तो यहाँ से लेकर ये नंबर कौन से Telephone Exchange से जुड़ा है वो बाई डिफॉल्ट फिक्स होता है, ठीक है ना। और इससे जानकारी मिल जाती कि यह नंबर दुनिया के किस कोने में एग्जिट करता है। फिर लास्ट के जो आपके तीन डिजिट है वो कस्टमर का सीरियल नंबर रिप्रेजेंट करता है। तो ये ट्रिपल जीरो शुरू होता है, जीरो वन, फिर उसके बाद जीरो जीरो टू, क्योंकि डेसिमल नंबर है तो टोटल नाइन नाइन एट तक ये जाएगा, ठीक है। तो ये टोटल वन थाउजेंड पॉसिबल है। और इसमें मैंने इस बात पे भी डिस्कस किया कि जो पहला टेलीफोन नंबर है ट्रिपल जीरो जिसमें आएगा और जो लास्ट टेलीफोन नंबर है ये किसी को दिया नहीं जाना है, ठीक है। तो इसे पर्टिकुलर स्पेशल पर्पज के लिए यूज किया जाता है। जो पहला नंबर होता है वो एक्सचेंज के आईडी के रूप में इस्तेमाल करते हैं और जो लास्ट नंबर होता है वो ब्रॉडकास्ट मैसेज के रूप में इस्तेमाल करते हैं। इतनी बात हम लोगों ने कर दिया। बाकी जो कस्टमर को दिया जाने वाला टेलीफोन नंबर होगा उसमें माइनस टू किया जाता है, टोटल नाइन नाइन एट। तो आपको इस बात की जानकारी ये मिल गई कि माइनस टू क्यों होता है, क्योंकि इसमें पहला और लास्ट जो होता है वो फिक्स होता है और उसके लिए इसलिए हम लोग sorry first is the last nine nine nine, sorry last nine nine, ठीक है, ठीक है। तो total nine nine eight customer possible है, ठीक है। तो अब चूंकि मैंने इसके बाद यहाँ पे ख़त्म किया था, साथ में एक बार और रिपीट कर रहा हूँ कि टेलीफोन नंबर का ही बाइनरी वर्जन आईपी एड्रेस कहलाता है। आईपी एड्रेस अगर मैं 2005 से पहले की बात करूँ या 2005 से पहले की अगर मैं बात करूँगा, ठीक है ना, तो मार्केट में एक ही शब्द सुनाई देता था और वो था IP address. This is the IP address.
और ये थर्टी टू बिट्स का होता था, ठीक है। अब इसमें थर्टी टू बिट्स के साथ समस्या ये थी कि अब आज का अगर हम समय की बात करें तो आज हम हर एक डिवाइस को आईपी एड्रेस दे रहे हैं ताकि वो इंटरनेट की लाइन से जुड़ सके, तभी वो कम्युनिकेट कर पाएगा, ठीक है। तो ये जो थर्टी टू बिट्स था वो संभव नहीं था, तो फिर इसकी जगह पे एक नए आईपी एड्रेस का शुरुआत की गई। शुरुआत तो पहले थी, उसका इम्प्लीमेंटेशन शुरू कर दिया गया, ठीक है। तो ये 2005 के बाद ऑलमोस्ट फील्ड में आया। इस समय सबसे ज़्यादा ज़रूरी थी कि जो पुराना आईपी एड्रेस था उसको हम लोगों ने एक नया नाम दे दिया I P V four, ताकि कंफ्यूजन ना रहो। और ये थर्टी टू बिट्स का है। तो अभी तक दुनिया में जो भी इंटरनेट चल रहे हैं वो सारे के सारे इसी आईपी चल, इसको स्टैंडर्ड आईपी भी बोला जाता है, ठीक है ना। तो अभी जो होल वर्ल्ड में, जैसे अभी हम लोग भी यहाँ बैठे हैं और आप रिमोट एरिया में सभी लोग मेरी बात को सुन रहे हैं, तो मेरा कम्युनिकेशन भी स्मार्ट डिवाइस है, नो डाउट कि आईपी एड्रेस है हमारे कंप्यूटर पे, और इसी तरह से आपके भी कंप्यूटर में आईपी एड्रेस पड़ा हुआ है। तो दो रिमोट एरिया में आईपी एड्रेस आपस में कम्युनिकेट करेंगे, ठीक है। तो ये जो कम्युनिकेशन की व्यवस्था में जिस आईपी एड्रेस का मोस्टली यूज किया जाता है, जो इस काम के लिए जिम्मेदार है, वह आपका I P V four ही है, जिसे स्टैंडर्ड आईपी कहा जाता है। अगर आपको कभी ये पूछा जाए कि स्टैंडर्ड आईपी क्या है या कौन सी आईपी है जिसकी वजह से पूरी दुनिया अभी कम्युनिकेट कर रही है, तो नो डाउट आपका आंसर I P V four ही है। अब चूंकि माइग्रेशन कर रहे हैं तो भले माइग्रेशन का काम चल रहा है और उम्मीद है कि दिसंबर 2025 तक पूरा करेंगे, उसके बावजूद भी लोकल में आपके मोबाइल पे हो सकता है कि आप I P V four ना आ रहा हो, तो लोकल लेवल पे कुछ भी आईपी हो सकता है, कोई इश्यू नहीं है, ठीक है ना। लेकिन रियली में जब वो लोकल लेवल से निकल कर आप मेन लाइन पे जाएंगे तो फिर आपको I P V four का ही इस्तेमाल करना पड़ेगा, ठीक है। तो जो नया आईपी है उसको हम लोग I P V six बोलते हैं। ये माइग्रेशन काम के दौर में चल रहा है, ये वन ट्वेंटी एट बिट्स का है, ठीक है ना। अब आते हैं आईपी एड्रेस। कोई भी आईपी एड्रेस अगर दिया जाए तो अब इसको समझने जरूर, मैं I P V four के बारे में अभी बात कर रहा हूँ, सिमिलर मैनर में I P V six भी होता है, क्योंकि हमें I P V four अभी उम्मीद है कि अगले चार से पाँच साल तक कहीं कोई गया नहीं है, यूज होता रहेगा। हो सकता है उसके आगे भी यूज करते हैं, कोई इतना आसान नहीं है, पूरी दुनिया जो है इसी एड्रेस पे जुड़ी है, तो एकदम से कोई चीज़ नहीं हो सकता कि नया आए और माइग्रेट हो जाए, तो कुछ ना कुछ काम करने रहना पड़ेगा, ठीक है। तो इस केस में आपको I P V four के बारे में भी सबसे पहले जानना जरूरी होगा, और जब I P V four समझ जाएंगे तो I P V six मैं पढ़ाऊँ या ना पढ़ाऊँ आप ऑटोमेटिकली इसको बहुत आसानी से समझ जाएंगे, क्योंकि basic concept both are the same. I P V four में जो रिप्रेजेंटेशन किया जाता है वो डेसिमल कॉन्सेप्ट के नंबर पे, और जो आपका I P V six है उसमें हम लोगों ने हेक्साडेसिमल कॉन्सेप्ट का इस्तेमाल किया है। ये कुछ पॉइंट है जो आपको याद रखने और समझने की जरूरत है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर आईपी एड्रेस, कभी भी मैं डायरेक्ट क्वेश्चन पे आता हूँ कि जो आईपी एड्रेस होता है वो बेसिकली क्या होता है, थर्टी टू बिट्स का होता है, ठीक है ना, थर्टी टू बिट्स का होता है। इसके सबसे बड़ी समस्या क्या होती है, आप में से कोई एक अनम्यूट हो जाए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ईशान, आप अनम्यूट हो सकते हैं आज?
Yes sir.
हाँ ठीक है, अच्छी बात है। आप के क्लासरूम में कितने स्टूडेंट, आप एक, एक आपके बैच में कुल कितने स्टूडेंट हैं क्लासरूम में?
सर आज मतलब सर कॉलेज में या फिर या,
कॉलेज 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 में।
सर अप्रॉक्स फिफ्टी टू सिक्सटी बच्चे हैं।
हाँ चलो, मतलब पचास से साठ बच्चे हैं, ठीक है ना। चलो मान लेते हैं कि आपका कोई आप में से जो होगा, नॉर्मली अब तो बड़े बड़े क्लासरूम बनने लगे, अदरवाइज नॉर्मली तीस पैंतीस का ही बैच होता था। तो मैं ये मान लेता हूँ समझने के लिए, आप अनम्यूट ही रहिएगा। टोटल आपके क्लासरूम में थर्टी टू बिट्स हैं, ठीक है, सॉरी थर्टी टू स्टूडेंट हैं, ठीक है।
सर।
मैं आपके क्लासरूम में आया और एक काम बताया मेरे पास, मैंने कहा कि डियर स्टूडेंट मेरे पास चार काम है, ठीक है, इस काम को आप सभी लोग कल शाम तक पूरा करके हमें दे देंगे, ठीक है, और मैं चला गया। उसके बाद सभी बच्चों ने उस काम को देखा और उनको ये बात समझ में आई। सबसे पहली बात तो ये समझ में आई कि बड़ा ही बोरियत काम है, बहुत ही बोर वाला काम है, मजा नहीं, इंटरेस्ट नहीं है। दूसरा चीज महसूस हुई कि वो काम पूरा हो या ना हो, किसी भी स्टूडेंट के सेहत पर रत्ती भर का भी, कहते हैं ना, एक किंचित मात्र का भी कोई इफेक्ट नहीं पड़ने वाला। तो मेरा सवाल आप ईमानदारी से बताइए कि इस काम के पूरे जो चार काम दिए गए उसके पूरे होने की संभावना कितनी है? हो पाएंगे? डाउट है, क्या है, क्या लगता है आपको?
सर फिर सर स्टूडेंट्स पे डिपेंड करेगा ये तो, और शायद नहीं हो पाएगा।
मतलब मतलब नहीं की संभावना ज्यादा है, होना ना होना अलग की बात है, लेकिन जिस चीज को इशारा कर रहा है वो नहीं होने की संभावना ज्यादा है, ठीक है। तो अगर मैं उसी क्लासरूम में वही चार काम लेके आया और मैंने बत्तीस बच्चे थे, मैंने आठ आठ बच्चों का ग्रुप बना दिया कि भाई ये आठ बच्चे तुम इधर आ जाओ, तुम तुम्हारा ग्रुप है, तुम्हारे ग्रुप का नाम ए है, तुम्हारा ग्रुप बी है, सी है, इस तरह से हमने चार ग्रुप बना दिए ए बी सी डी करके।
फिर उसके बाद मैंने एक ग्रुप को बोला कि ये वाला काम तुम करोगे, दूसरे को बोला ये करोगे, तीसरे को तीसरा, चौथे को चौथा काम हमने दे दिया।
यस सर।
और उसके बाद मैंने काम बांटने के बाद दो शब्द बोले। पहला कि जो भी ग्रुप काम को सबसे पहले पूरा करेगा उसको आने वाले परीक्षा का जो भी आपका वाइवा है हंड्रेड परसेंट नंबर दिया जाएगा, प्लस उनको पंद्रह दिन की एडिशनल छुट्टी दी जाएगी। ये पहले नंबर पे जो आएगा। दूसरे नंबर पे आएगा उसको नंबर तो पूरे मिलेंगे लेकिन छुट्टी नहीं मिलेगी। तीसरे नंबर पे आएगा, ठीक है, उसको ना नंबर मिलेगा ना छुट्टी मिलेगी, हाँ उसको थोड़ा नंबर जो है अस्सी कर दिया जाएगा, एट्टी परसेंट इंश्योर कर दिया जाएगा। और जो लास्ट में आएगा उसको कोई भी नंबर नहीं मिलेगा, उसको किसी भी तरह की कोई रियायत नहीं दी जाएगी, और उसको जब तक पूरा बाकायदा इंटरव्यू होगा, जो भी वाइवा होता है उसके बाद जो भी नंबर उनके आएंगे और मैक्सिमम साठ नंबर दिए जाएंगे। तो अब आप मुझे बताएं, आपके क्लास के बच्चे इस काम को पूरा करेंगे या ना करेंगे?
सर करेंगे सर।
कंपटीशन हो जाएगा। सेम चीज था, किसी चीज को कैसे कराया जाए, उसको कैसे इंटरेस्टिंग बनाया जाए, ये सब छोटी छोटी चीजें होती हैं। उसी प्रकार जो हमारा ये पूछने का मेरा सीधा अर्थ ये था कि ये जो थर्टी टू बिट्स का आईपी एड्रेस है, ठीक है ना, अगर मैं कुछ भी लिखूं one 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 zero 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 one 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 इस तरह से, टू तो होता नहीं बीच में, जीरो वन बाइनरी, ठीक है, इस तरह से लिखूं अगर, ठीक है, और मैं कहूँ कि क्या डिजिट लिखा है, ठीक है, तो आपको आसानी से इसको याद करना, समझना आसान नहीं होगा, कैलकुलेट करना not easy, ठीक है। अब जब चूंकि आईपी एड्रेस कंप्यूटर जो है केवल बाइनरी भाषा को समझता है, डेसिमल नंबर टेलीफोन नंबर तो दे नहीं सकते थे, तो इस चीज़ को आसान रखने के लिए, समझने के लिए फिर हम लोगों ने क्या किया, या उस समय जो भी हमारे ये इस चीज़ को यूज कर रहे थे उन लोगों ने क्या किया कि सबसे पहले ये जो थर्टी टू बिट का जो आईपी एड्रेस था इसको उन्होंने चार अलग अलग ग्रुप में डिवाइड किया, ठीक है ना। पहला ग्रुप बनाया आठ आठ बिट का, ठीक है, और सबको सेपरेट किया एक डॉट के द्वारा, आठ आठ ग्रुप का चार ग्रुप बना दिया, जैसे कि क्लास में बच्चों का किया, ठीक है, और हर एक ग्रुप को काम दे दिया। अब, अब आपके सामने इससे क्या फायदा मिला, अगर मैं एक किसी भी एक ग्रुप की बात करूं, मान लो इस ग्रुप की बात करूं, तो इसकी सारी गिनती जो हमारी शुरू होगी, all bits are the zero, ठीक है ना, all eight bits are the zero, और इसके बाद जीरो वन इस तरह से चलता चला जाएगा, वन जीरो हो जाएगा, फिर वन वन हो जाएगा, ठीक है ना, आगे सब समझ सकते हैं इतने जीरो, और लास्ट में all eight bits are the one, ठीक है। तो कहने का मतलब कोई भी ग्रुप की अगर मैं बात करूं, तो अगर मैं डेसिमल में बात करूं तो उनकी गिनती शुरू होगी जीरो वन टू, और सारे बिट वन हो जाए तो टू फाइव फाइव तक जा सकता है। यानी कि जो आईपी एड्रेस है उसका सबसे पहला कॉन्सेप्ट ये बना कि हमने चार ग्रुप में बांटा और कोई भी ग्रुप होगा उनकी गिनती शुरू होगी zero dot zero dot zero से, और साथ में मैक्सिमम वैल्यू जाएगी two five five two five five two five five dot two five five तक।
यहाँ तक डिस्ट्रीब्यूट करेगा। अभी तक मैंने जो आपके सामने लिखा है उस पर मैंने कुछ सवाल पूछूंगा, चैट में लिख दीजिएगा सभी लोग ताकि आप लोगों का अटेंडेंस भी लग जाए। एक आईपी एड्रेस लिख रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है ना। दूसरा मैं ऑप्शन लिख देता हूँ जीरो स्पेस करके zero dot zero dot five. तीसरा ऑप्शन लिख देता हूँ one dot one dot one dot one. Option D लिख देता हूँ, सॉरी ऑप्शन डी में two five four two five four dot two five four dot two five four dot zero. और ऑप्शन ई में लिख देता हूँ सौ dot one twenty dot one eighty five fifty six dot two fifty six, ठीक है। अब मेरा सवाल आप सभी लोगों से होगा कि इसमें से कौन सी आईपी एड्रेस संभव नहीं है, which option is not possible या you can say not a valid IP. Please write answer in the chat box. अभी तक मैंने जितना बताया है उसी से बताना है, मैंने बहुत कुछ नहीं बोला अभी आपको। अभी उसने बी लिख दिया, मुझे नहीं पता बी क्यों लिखा। राहुल का ई है, बाकी लोग मानसू ई है, ऋषभ ई है। यस, आपने बी क्यों लिखा? ईशान ने डी लिख दिया। भाई आप ईशान आपने डी क्यों लिखा? ई वाले हम्म
सर आपने one two fifty five maximum बोली थी सर आपने, तो उसके हिसाब से।
हाँ, तो टू फिफ्टी फाइव मैक्सिमम है, तो उस हिसाब से आप मुझे बताएं, आपका आंसर आपने डी लिखा है, ठीक है। तो डी में two fifty five, two fifty four ही तक तो है।
अच्छा सॉरी सर, मुझे लगा कि कौन सी सही है।
हाँ, जो वैलिड आईपी कौन सा, A B C D E में हमने आपको ये बताया, कोई भी ब्लॉक शुरू होगा जीरो से शुरू होगा, मैक्सिमम टू फाइव फाइव तक जाएगा, हर एक ब्लॉक सब इंडिविजुअल हो गए, ठीक है। उस हिसाब से तो ऑप्शन ही बन रहा है, बाकी तो नहीं बन रहे, बाकी तो सब ओके ब्लॉक है, सारे आईपी वैलिड। आपने मेरी बात समझे, यस या नो?
Yes sir.
समझ गए ना? आ, ये आपके क्या बोलते हैं, यस आपने कैसे, आपने तो,
यस सर यस सर। नहीं सर मुझे लगा कौन सा वैलिड पूछा है आपने मैंने गलत सुन लिया।
हाँ ठीक है, इट्स ओके। तो पहली चीज क्लियर होनी चाहिए, दिमाग बाद में लगाएंगे। पहली चीज तो कि आईपी जब बनाया जा रहा था तो उसका कॉन्सेप्ट क्या था, मैं आपको बुक से नहीं बता रहा हूँ, मैं तो जब लोगों ने आईपी डेवलप किया था उन्होंने कैसे इसको डेवलप किया उस हिसाब से उन्होंने सबसे पहले ये काम किया कि क्यों अलग किया, ये बुक्स में नहीं लिखा होगा कि परेशानी हो रही थी तो वो अपना प्रोफेसर क्या होता है ना, बड़ा सोच समझ के कॉपी में ऐसा लिखता है, बड़ा खतरनाक हो जाता है। जब हम पढ़ने पढ़ाई करते थे ना, तो एक सब्जेक्ट हमारे टाइम में इंजीनियरिंग में होता था, हायर इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स, मेरे ख्याल से अभी भी होगा, ठीक है।
तो अभी तो आप बहुत ही उस जमाने में है जब आपको किताबें मिल जा रही हैं, गूगल सर्च है, बहुत सी था। लेकिन पहले हमारे ज़माने में एग्जाम की किताबें ninety ninety four ninety five की बात कर रहा हूँ मैं, उस समय एग्जाम में जो भी ये जितने भी इंजीनियरिंग किताब पाँच हज़ार छः हज़ार से नीचे के बुक्स नहीं आते थे। और दूसरी बात, मार्केट में मिलते नहीं थे, वो लाइब्रेरी में इशू होता था, लाइब्रेरी में ही लिमिटेड टाइम पीरियड के लिए इशू किया जाता था। भाई एक हफ्ते आपको पढ़ना है, एक हफ्ते ये ले जाएंगे, सारा हमारा बड़ा मतलब कठिन था, आज की तरह नहीं। एवरीथिंग is available, Google पे चले जाओ आप, सर्च मार लो, लाइब्रेरी भी अवेलेबल है, डिजिटल भी है, हर चीज़ संभव है। बट हमारे टाइम में इंजीनियरिंग के बुक्स खरीदना बहुत बड़ी बात थी, मिलते ही नहीं थे, ठीक है। तो वह लेकिन अब उसी हिसाब से वो जो प्रोफेसर लिखता था बड़ा ही सोच समझ के, तो हमारे जो टीचर थे ना हायर इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स में कहते थे कि जब हमारे पास बुक नहीं था तो कहते थे कि यार तुम लोग ठीक से पढ़ लो, नहीं तो मैं तो तुम लोग गामा फंक्शन का सवाल दे दूंगा। अब नाम सुन के अल्फा बीटा गामा फंक्शन होते थे मैथमेटिक्स में, नाम सुन के बड़ा डर लगे कि कौन सा कि कौन सा फंक्शन आ गया भाई। और जब हमने अब एग्जाम से दो दिन पहले उन्होंने पढ़ाया और कुछ नहीं था, एक अपने मैथमेटिकली अलजेब्रिक फार्मूले होते थे, जो आपका वो होता था, इक्वेशंस होती थी, उनके प्रॉपर तरीके से लिखने के तरीके को अल्फा बीटा और गामा कहा जाता था। लेकिन नाम सुन के बड़ा डर लगता था। तो वैसे ही जब आईपी एड्रेस आज के हिसाब से पढ़ोगे ना बुक्स में तो बड़ा डर लगेगा, पता नहीं क्या है ये, क्या है हमारे जो जो मुझे जब पहली बार किसी ने पढ़ाया ना तो मेरा अपने सर के बाल पकड़ लिए थे, क्या पढ़ा रहा ये, गोल घुमाएगा, राउंड घूमेगा, ठीक है, A percent fifty percent A B C D, दुनिया में पता नहीं क्या, मेरे समझ में नहीं आया। सच्चाई में ईमानदारी से बता, मेरे समझ में नहीं आया। लेकिन मुझे बाद में ये चीज़ रियलाइज हुई कि IP address is the same, क्योंकि मैं डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन में काम करता हूँ, तो भैया सीधी सी बात है, फ्यूचर भी यही है हमारा, तो मुझे तो सीखना था और बहुत ही सरल भाषा में क्या, तो मेरा सीधा कॉन्सेप्ट था कि मैं वहां चला जाऊं जहां से बनना शुरू हुआ था। तो मैं ये जो भी चीज़ें आपको बता रहा हूँ, जिन लोगों ने इसको डेवलप किया, बनाया, उनकी क्या सोच थी, वो प्रैक्टिकल एक डॉक्यूमेंट्री है, उस डॉक्यूमेंट्री के तहत हमने इसको समझने की कोशिश की और वही चीज़ मैं आपके सामने रख रहा हूँ। कुछ चीज़ें मेरे द्वारा भी एड ऑन है, कुछ चीज़ें मैंने उनकी मदद से किया है, लेकिन ये बुक की तरफ से नहीं है। तो सबसे पहला जो मैंने चीज़ बताया कि मैंने ग्रुपिंग क्यों करी, इसके पीछे सोच क्या था। सोच था कि इजी हैंडल किया जा सके। दूसरी सोच थी कि अगर ग्रुपिंग कर रहे हैं तो फायदा क्या हुआ, किसी भी ग्रुप को उठा लें तो जीरो से शुरू होगा और टू फाइव फाइव तक जाएगा। तो दो बातें हो गई जिसपे अभी तक हमने डिस्कस किया। अब नेक्स्ट लेवल पे चलते हैं, ठीक है। अब इसमें नेक्स्ट अगर मैं बात करूं, अगर मैं आपके स्क्रीन पे कुछ लिख दूं, सपोज करो मैं कि स्क्रीन पे मैंने लिख दिया जीरो आठ one nine ninety five nine five, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे कुछ लिख दिया, ठीक है, और मैं अगर आपसे पूछूं कि ये क्या लिखा है, तो क्या लिखा, क्या चीज हो सकती है, कैसे, ठीक है, ऋषभ बताएं क्या हो सकता है, क्या लिखा है मैंने।
आप बता सकते हैं? यस हिमांशु, क्या सर इससे बताइए।
सर डेट लिख।
DOB sir, date of birth किसी की डेट।
do DOT आप, आप ठीक है, तो ऋषभ आप क्या इस बात से श्योर हैं कि डीओबी लिखा है मैंने?
हम्म,
आपका दिल कह रहा है।
नहीं सर श्योर नहीं है, मतलब किसी का डेट लिखा है, मतलब सर आई मीन डेट लिखा है किसी का।
मैं, मैं, मैं आपकी बात मान लिया कि आपको लग रहा है कि डेट ऑफ लिखा, आपका जो दिल है, आपका जो दिमाग है, वो ये कह रहा है कि डीओटी डेट ऑफ बर्थ है, लेकिन आप इस बात को गारंटी दे सकते हैं कि डेट ऑफ बर्थ लिखा है।
नहीं सर।
अब गारंटी कब होगा? क्योंकि ये इंफॉर्मेशन अधूरी है। ये गारंटी तभी होगा जब इसके आगे पीछे, अगर जैसे आपने बोला ना मैं ए लिख दूँ, अब बताएँ अब क्या लिखा है, आप तो श्योर हो गया ना कि डेट ऑफ बर्थ ही लिखा है।
Yes sir.
तो जब तक, हाँ तो बस इसका बाद ठीक है, म्यूट रहिए।
Yes sir.
इसका सीधा सा अर्थ है कि केवल 25 अगस्त 1995 लिख देने से डेट ऑफ बर्थ नहीं कहलाएगा जब तक पूरी इंफॉर्मेशन ना दे दी जाए। डेफिनेटली ये फॉर्मेट डेट का दिख रहा है, लेकिन जरूरी नहीं है कि डेट ऑफ बर्थ हो। हो सकता है कि उस दिन कोई, अ, भारत पाकिस्तान की लड़ाई हो गई हो, अगर डेट मान लेते हैं तो। ये भी हो सकता है कि ये कोई, अ, अ, कोई आइडेंटिफिकेशन नंबर हो, आप कोई किसी कंप्यूटर का आईडी हो, किसी एसेट का आईडी हो, कुछ भी हो सकता है। लेकिन जब तक उसके साथ हम कुछ नया एड ऑन नहीं लिखेंगे तब तक ये चीज़ पूरी नहीं मानेगी। तो यहाँ पे मैंने नया एड ऑन किया डेट ऑफ बर्थ, ठीक है, तब ये समझ में आ गया। तो उसी तरह से जब मार्केट में जब आईपी एड्रेस खरीदने जाएँगे तो कभी भी आईपी एड्रेस आपको ऐसे नहीं मिलेगा one six eight dot five dot four, इतना नहीं मिलेगा। हमेशा जब आईपी एड्रेस मिलेगा इसके आगे फॉरवर्ड स्लैश लगा के कुछ मिलेगा, या आप आईपी एड्रेस खरीदेंगे तो one ninety two one six eight five dot, like this, four same चीज क्लास सी आईपी इस तरह से मिलेगा, तब जाके इस आईपी एड्रेस की कंप्लीट इंफॉर्मेशन होगी। कीप अपने अपने माइंड में ध्यान रखिए, keep in your mind always कि आईपी एड्रेस कभी भी ये स्लैश ट्वेंटी फोर या क्लास सी के बिना नहीं मिलेगा। इन दोनों में से कोई ना कोई एक चीज आपको खरीदनी पड़ेगी, या फिर जब भी आप कहीं काम करेंगे, यूज करेंगे, तो दोनों ही इस्तेमाल करने पड़ेंगे। इन दोनों के बिना ये ज्ञान अधूरा है, बिल्कुल वैसे ही। अब मैंने कल टेलीफोन नंबर के बारे में डिस्कस किया था, तो थोड़ा छोटा कर देते हैं, हाँ ठीक है। तो एक हम टेलीफोन नंबर के बारे में, अ, डिस्कस किया था, nine one one two zero two seven double five one six four, ये मेरा टेलीफोन नंबर था, कल हम डिस्कस किए थे। आपसे कभी भी सवाल पूछा जाएगा तो one ninety two one six eight five dot four slash twenty four मान लो यहाँ पे लिखा है, तो आपसे क्या क्या पूछे जाते हैं, और ये परमानेंट आनी चाहिए सभी को। इस बात से फर्क नहीं पड़ता कि आप इलेक्ट्रॉनिक्स के स्टूडेंट हैं, कंप्यूटर के हैं, सिविल के हैं, मैकेनिकल, क्योंकि everything now connected to the internet. जब आप इंटरनेट से जुड़ गए तो सीधा सा मतलब है कि अब आप आईपी एड्रेस का बेसिक नॉलेज सभी को आनी चाहिए, इसके बिना काम ही नहीं कर सकते आप, ठीक है। तो अभी यहाँ पे ऑप्शन ए में अगर आपसे पूछा जाएगा कि भाई इसका ये बताओ, नेटवर्क आईडी बताओ। ऑप्शन बी में पूछा जाएगा आपका कि ब्रॉडकास्ट आईडी बताओ। ऑप्शन सी में पूछा जाएगा आईपी रेंज या पूल पूछ सकते हैं। ऑप्शन डी आपसे पूछा जाएगा नंबर ऑफ आईपी कितने होंगे। और ऑप्शन ई पूछा जाएगा आपका सब नेट मास। इसके अलावा आईपी एड्रेस में ना तो पूछा जाता है ना ही हमारे मतलब का है, ठीक है। आपको इतनी चीजें मालूम, अब इन सब का मतलब समझ में आना चाहिए कि भाई ये सवाल दिया गया और ये सारी चीजें नॉर्मली आपसे पूछी जाती हैं, ठीक है। अब मैं इसमें ये बात करना चाहूंगा, अब इस चीज को कैसे मैं कर पाऊंगा, ठीक है ना, इसके लिए मैं आपको बताता हूँ। देखिए अभी जैसा कि मैं टेलीफोन नंबर के बारे में अगर हम डिस्कस किए थे तो हमने टेलीफोन नंबर बोला कि कोई भी टेलीफोन नंबर दो भागों में फिक्स होगा, बटा होगा। ये भाग फिक्स है और ये भाग कस्टमर वाला पार्ट है। तो नो डाउट कि जो आईपी एड्रेस भी टेलीफोन नंबर का ही बाइनरी वर्जन किया गया है, तो ये जो आईपी एड्रेस भले डेसिमल में लिखा है वो अपने आप के लिए, लेकिन एक्चुअली में सब क्या है, बाइनरी है ये, ठीक है। तो ये भी दो पार्ट में बचेगा, फिक्स पार्ट और कस्टमर वाले पार्ट में, वेरिएबल पार्ट में। अब आपके सामने सवाल है कि कितना भाग फिक्स होगा, कितना भाग वेरिएबल होगा। यहाँ चूंकि इंसान यूज कर रहा था तो country code, area code, sub area code, exchange code के हिसाब से समझ लिया, लेकिन अब आईपी एड्रेस में कितना भाग फिक्स होगा ये हम पता कर पाएंगे सिर्फ इसकी मदद से। अगर ये चीज ना हो तो हम नहीं बता सकते। स्लैश ट्वेंटी फोर का मतलब है, सीधी सी मतलब है कि लेफ्ट हैंड साइड से राइट हैंड साइड तक, ठीक है ना, कितने 24 बिट, क्योंकि टोटल कितने बिट के हैं, आठ आठ बिट के चार ग्रुप यानी 34, तो जो 24 बिट है वो फिक्स बिट होगा, सीधा सा मतलब है, ठीक है ना। 24 का मतलब out of 32 bit from left hand side to right hand side 24 bit are the fix. अब जैसे इसमें फिक्स बिट था उसके, उसको तो हम चेंज नहीं कर सकते, तो इसमें फिक्स बिट कौन कौन से होंगे, ये पहला ग्रुप फिक्स होगा, ठीक है ना, वन नाइन्टी टू वाला फिक्स हो जाएगा, आठ बिट का हो गया सोलह, फिर अगला आठ सिक्सटीन ये भी फिक्स हो जाएगा, फिर नेक्स्ट आठ तीनों फिक्स हो जाएँगे। जो फिक्स पार्ट है nine one one two zero two seven double five, ये तो चेंज हो ही नहीं सकता, वैसे ही ये भी चेंज नहीं हो सकता। इस वाले क्वेश्चन में अगर मैं नेटवर्क आईडी निकालूं, ठीक है ना, तो इसमें भी नेटवर्क, इसका जो पहला आईपी को, पहला टेलीफोन नंबर क्या था, एक्सचेंज आईडी, वो हम लोग क्या बोल रहे थे, exchange ID plus nine one one two zero two seven double five triple zero, यही था ना exchange ID. This is the exchange ID. Exchange ID का ही नया नाम कर दिया गया है नेटवर्क आईडी। दैट इज मतलब कि नेटवर्क आईडी का मतलब है कि आपको फर्स्ट आईपी एड्रेस निकालना है, ठीक है। और फर्स्ट आईपी एड्रेस आप कैसे निकालेंगे, फर्स्ट आईपी एड्रेस निकालेंगे, फर्स्ट आईपी एड्रेस निकालेंगे, ठीक है। तो फर्स्ट आईपी एड्रेस कैसे निकलेगा, बिल्कुल वैसे ही। तो तीन भाग फिक्स हो गए, तो हम क्या करेंगे, फिक्स वाला पार्ट 192, 168.5 तो फिक्स हो गया, बाकी जो भी बच गया, यहाँ तक कुछ भी लिखा, 164 लिखा, 178, कोई फर्क नहीं पड़ता, हर गिनती शुरू होगी ट्रिपल जीरो से, तो यहाँ पे भी आठों बिट जीरो होंगे। जब मैं उसे लिखने की कोशिश करूँगा तो डेसिमल जीरो और स्लैश ट्वेंटी फोर, ठीक है ना। तो इस प्रकार जो हमारा जो पहला आईपी एड्रेस हो गया आपका, ये इस तरह से डिफाइंड हो जाएगा, ठीक है। अगर आपने मेरी बात समझ लिया है तो इसमें जो ब्रॉडकास्ट आईडी होते थे वो क्या होता था लास्ट में, ट्रिपल नाइन, ठीक है। तो यहाँ पे भी जो ब्रॉडकास्ट आईडी होगा, अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो यहाँ पे भी जो ब्रॉडकास्ट आईडी होगा वो आपका लास्ट आईपी एड्रेस होगा, this is the last IP address, ठीक है ना। तो ब्रॉडकास्ट आईडी क्या होगा आप लोग चैट बॉक्स में बता सकते हैं, how many what is the broad. अगर आपने मेरी बात समझ लिया तो उस चीज को आप बता पाएँगे। जी बताइए, सीधी सी बात है, क्या होना चाहिए, कुछ आइडिया लगाइए। पहले तीन भाग तो फिक्स होंगे, 192, 168.5 तो रहेगा, बाकी आठवां बिट, जो आठवां जो लास्ट वाला ग्रुप है वो कोई भी चीज, that is the all bits are the one, तो उनकी वैल्यू क्या आएगी, हिमांशु ने आंसर दे दिया है। आठों बिट अगर यहाँ वन कर दें तो हमें तो चूंकि यहाँ डेसिमल में लिखना है तो इसकी वैल्यू आएगी 255 और स्लैश ट्वेंटी फोर जरूर लिखना भूले ना, ठीक है। तो this is the broadcast ID. All are getting my point, yes या नो? कोई कंफ्यूजन तो नहीं, किसी को पूछ सकता, निसंकोच होके पूछिए, ठीक है। अब इसमें से नंबर ऑफ आईपी, आईपी क्या है, पहला देना नहीं, आईपी यहाँ पहले पहले आईपी पूल निकाल लेते हैं। पूल का मतलब जो जिसमें क्या था, जो कस्टमर को दिया जाने वाला नंबर है, डबल जीरो वन से लेके नाइन नाइन एट तक। तो यहाँ पे जो आईपी होगा one ninety two one sixty eight डॉट फाइव डॉट वन से शुरू होगा और सेम टू फाइव फोर तक जाएगा। ठीक है, नंबर ऑफ आईपी की अगर मैं बात करूं तो बहुत आसान है, one ninety two one sixty eight, सुनिए नंबर कितने आईपी हो सकते हैं, कितने लैपटॉप और टू फिफ्टी फोर। ठीक है, सबनेट के लिए हम लोग कल बात करेंगे। अभी बस इसमें मैं दूसरा सवाल पूछने वाला हूं, जो मैंने अभी बताया उसके आधार पे आपके सामने एक सवाल लिख रहा हूं, उन सवालों के उत्तर दीजिए आप। ठीक है ना, इसमें मैं एक क्वेश्चन और लिख रहा हूँ, इसका उत्तर दे दीजिए। अगर आप मेरी बात समझ पाए हैं तो सेम सवाल लिखता हूं मैं, ठीक है ना, बट यहाँ पे स्लैश ट्वेंटी फोर की जगह स्लैश सिक्सटीन कर देता हूँ, तो सभी लोग नेटवर्क आईडी बताएं क्या होगा। What is the network ID, chat में बताइए, what is the network ID. Ishan समझ में आ रही मेरी बात? अगर स्लैश सिक्सटीन हो जाए तो नेटवर्क आईडी क्या होगा? Yes, write down please in your chat box. Himanshu का आ गया, बाकी बताएं भाई, सही या नहीं गलत अभी हम बताएंगे। ठीक है, राहुल का भी आ गया, बाकी कंफ्यूजन ईशान आपको कोई कंफ्यूजन है?
नहीं सर, तो मैं चेक कर रहा था एक चीज।
हाँ चलो कोई नहीं, मैं यहाँ पे बताता हूँ। इसमें जो होगा सीधी सी बात है, इसमें पहले सोलह पार्ट फिक्स होंगे, तो पहले सोलह हो गए, पहले आठ वन नाइन्टी टू, फिर वन सिक्सटी एट, बाकी all bit sixteen bit are zero, तो ये भी जीरो हो गया, जीरो। और जब भी आंसर लिखें आप सभी लोग स्लैश सिक्सटीन जरूर लिखें, ये आज के बाद सीख लीजिए। स्लैश ट्वेंटी फोर में देखिए क्या आंसर था और स्लैश सिक्सटीन में आंसर क्या है, वैलिड आईपी है, ठीक है ना। तो आप लगे हाथ लास्ट सवाल का जवाब दे दीजिए, फिर कल मिलेंगे। वन नाइन्टी, इसके ब्रॉडकास्ट आईडी क्या होगा? What is the broadcast ID? Broadcast ID भी लिख दीजिए, जो प्रॉपर लिखिएगा सभी लोग। ऋषभ, ऋषभ सौरभ कहीं खो गए लगता है। What is the broadcast ID? Yes Ishan, Himanshu, very nice, बहुत बढ़िया, समझ में आ गया आप लोगों को। One ninety two dot one sixty eight all sixteen eight two five five two five five slash sixteen जरूर लिखिए, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। फिर आईपी रेंज की अगर मैं बात करूं, ठीक है, तो आईपी रेंज क्या होगा? One ninety two dot one sixty eight zero dot one से शुरू होगा और लास्ट में जो आएगा one ninety two dot one sixty eight dot two five five dot two five five से टू फाइव फोर।
एक पहले चला जाएगा, ठीक है ना। नंबर ऑफ आईपी और सबनेट मास्क के बारे में हम लोग कल फिर मिलेंगे, ठीक है। इतनी देर के लिए सभी लोग ज्वाइन करें, इतनी देर तो पता ही नहीं चलता कब हुआ खत्म हुआ है, ठीक है ना। तो again see you tomorrow, thank for joining, any question you can ask, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं कल अगेन, धन्यवाद।
ओके।
रिकॉर्डिंग अभी शेयर कर,
Okay sir.
Thank you.